IPL retention में अभी तक कुछी घंटे बचे हैं और अभी तक MI का तमासा ही खतम नहीं हुआ है रोहित को बाहर करो तो सूरिया हो जाते हैं ना राज पाणिया पर हाथ रखो तो बुम्रस चल देते हैं बाहर आज साम तक IPL कम्नुटी को देना है return player के नाम बड़े संकट में फस गई है MI retention से ठीक पहले इन तीन बातों से काप रही है नीता अमबानी अगर ऐसा हुआ तो सब कुछ खतम हो जाएगा नीता अमबानी को दिल पर पत्थर रखकर लेना पड़ा है बड़ा फैसला आ गई आर पार की नोबत तो क्या है पुरी खबर के जनकारी सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में बस आप वीडियो को सुरू से लेकर अन तक जरूर देखना और अगर वीडियो पसंदा जाए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सस्क्राइब जरूर से करना चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो, IPL 2025 के ओक्षन को लेकर अभी से यहाँ पर दोस्तो ताल मटोल होना सुरू हो गया है क्योंकि दोस्तो, 2025 में रिटेंशन को लेकर अभी तक जो खबरे आ रही है वो खबरे कहीं से भी मुंबई इंडियन्स के लिए कहीं से भी अच्छी नजर नहीं आ रही है अगर बात करें दोस्तो, IPL की तो यहाँ पर दोस्तो, IPL गवर्निंग कोंसिल ने एक रेगुलेशन जारी कर दी है जहाँ पर उन्हें बता दिया कि जो 10 की 10 टीमें है उनको अपनी जो रिटेंशन लिस्ट है उसे 31 अक्टूबर तक जारी कर देना है अब यहाँ पर दोस्तो अगर आप देखोगे तो सभी टीमोंने लगभग लगभग रिटेंशन लिस्ट जारी भी कर दी है और कोई भी ऐसी टीम नहीं है जो संसय में हो जो संकट में हो कि आखिरा में किस खिलाडी को देना है लिस्ट में और किस खिलाडी को नहीं देना है लेकिन एक टीम ऐसी है जो लगातार इस बात को लेकर परेसानी में है कि भाई आप करे तो करे किया और वो टीम है दोस्तो Mumbai Indians की टीम क्योंकि दोस्तो Mumbai Indians की possible retention अभी तक किलियर नहीं हो पाई है अगर आप लिस्ट देखोगे तो यहाँ पर दोस्तो आपको बड़े बड़े नाम नजर आएंगे सुर्कुमार यादो है, रोहित सर्मा है, इसान किसन है, जस्वित बूमरा है और उसके लावा दोस्तो हार्दिक पाणिया है तो अगर आप देखोगे दोस्तो तो यहाँ पर चार कौन सी खिलाडी को रिटेन करना है यह बहुत बड़ा कंफुजन नजर आ रहा है उसके अलावा दोस्तो सबसे बड़ी जो प्रोब्लम मुंबे इडियंस के नजर आ रही है वो है दोस्तो केप्टेन को लेकर एक सिनेरियो बनाना जस्वित बूमरा भी उसी नाम में है पांसपर छेचे खिलाडी यहाँ पर है दोस्तो 6 खिलाडीों के बिolic जंग है दोस्तो सबसे बड़ी जो जंग है केप्टेन को लेकर अब प्रोबलम यहाँ पर दोस्तो यह है कि मुँमे में मेनेजमेंट अगर हार्दीक पान्या को केप्टेन चीड देती है कि अगर भाय अगर पाणिये को कफ्तानी दोगे तो मैं नहीं खेलूँगा और इधर यहाँ पर दोस्तों दूसी तरफ अगर माल लीजिए है तो फेटिकली रोहित सर्मा को केटवेंसी दी जाती है तो यहाँ पर दोस्तों हार्दिक पाणिया के फेंस नराज हो जाएंगे और हार्दिक पाणिया भी भीट्टू कर देंगे कि भाया मैं नहीं खेलने वाला हूँ मैं टीम छोड़ रहा हूँ लेकिन जिस तरीके का परदसन हार्दिक पाणिया कर रहा है उसके दम पर यहाँ पर उनको team इंडिया में जगा नहीं मिल रही है तो Mumbai Indians उनको कहां से जगा देगी अब तक यहाँ पर दोस्तों जो अलग अलग teams है उन्होंने अपने retention तो final कर लिया है लेकिन Mumbai Indians के लिए retention की जो यहाँ पर गुथी है वो सुलजने का नाम ही नहीं ले रही है कल 31 अक्टूबर है 31 अक्टूबर के दिन यहाँ तक दोतो साम थक retention लिस्ट को देना है अगर उस समय तक लिस्ट नहीं दे पाते हो तो क्या करोगे यह भी एक बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि उसके बाद auction भी आना है और auction की दीन तो यहाँ पर दोस्तो हर टीम को काफी अच्छा खेल दिखाना ही पड़ेगा अब देखना दिल्चास पी यह होगा कि दोस्तो किस तरीके से मुंबाइनिया से कड़ी सिच्वेशन को हेंडल करती है आपका इस पर क्या राई है कमेंट करके अपने राई नीचे जरूर देना वीडियो अच्छे लगिए तो लाइक करें और चेनल को भी सब्सक्राइब जरूर चे करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनियवाद